स्कॉटिश वैज्ञानिक अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार 2 जून 1875 में किया था। टेलीफोन के आविष्कार में अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टॉमस वॉटसन की सहायता ली थी। इसके बाद 7 मार्च 1876 को अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने इस आविष्कार को अपने नाम पर पेटेंट करवा लिया और वो इसके आधिकारिक आविष्कारक बन गए। ग्राहम बेल ने सहायक से जो पहला शब्द बोला था, मिस्टर वाटसन, यहाँ आओ, मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ। यह आविष्कार धीरे धीरे अमेरिका में फैलने लगा और 1880 तक अमेरिका में उनपचास हज़ार से ज़्यादा टेलीफोन लग चुके थे, जो ग्राहम बेल के लिए एक बड़ी उपलब्धि थी। टेलीफोन का आविष्कार अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया था, लेकिन आप यह गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको तीन नाम दिखाई देंगे, जिसमें से पहला नाम अलेक्जेंडर ग्राहम बेल का है, लेकिन दूसरा और तीसरा नाम एंटोनियो म्यूसी और एमोस डोलवियर का है। टेलीफोन के आविष्कार में अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के साथ साथ Charles Grafton Page, Charles Bourseul, Innocenzo Manzetti, Johann Philipp Reis, Elisha Gray, Antonio Meucci जैसे कई नाम शामिल हैं। इन सभी वैज्ञानिक ने आविष्कार में अपना योगदान दिया है, लेकिन जितना योगदान अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने दिया है उतना योगदान और कोई भी अन्य वैज्ञानिक नहीं दे सका था। एमोस डेलवियर ने साउंड वेव्स और इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस का इलेक्ट्रिकल स्पार्क के रूपांतरण के बारे में खोज की थी। बेल के इस आविष्कार पर ज़्यादा लोगों ने ध्यान नहीं दिया था, इसलिए उन्होंने लोगों की नज़र में इस आविष्कार की खासियत समझाने के लिए एक यंत्र के सार्वजनिक प्रदर्शन की तैयारी की। इस प्रदर्शन में बेल ने टेलीफोन का पहला प्रदर्शन 10 मई 1876 में बोस्टन में अमेरिकन एकेडमी ऑफ साइंस में किया था। इस समारोह में बेल के प्रदर्शन की चर्चा होने लगी, लेकिन कोई भी टेलीग्राफ कंपनी उनके इस प्रदर्शन को व्यावसायिक रूप से बाजार में उतारने के लिए तैयार ही नहीं थी। शायद उन सभी लोगों को यह डर था कि बेल के आविष्कार को यदि बाजार में उतारा गया तो उनके टेलीग्राफ यंत्र की मांग कम हो जाएगी। फिर बेल एंड थॉमस दोनों ही टेलीग्राफ के माध्यम से आवाज़ को 13 किलोमीटर दूर तक पहुंचाने में सफल रहे और साल के अंत तक उन्होंने इस दूरी को दो सौ उनतीस तक बढ़ा दिया। पर इतने के बावजूद भी कोई भी टेलीग्राफ कंपनी सार्वजनिक रूप से टेलीफोन के उपयोग को लेकर बढ़ावा देने के लिए तैयार ही नहीं थे। इसके बाद बेल ने अपने नाम पर एक टेलीफोन कंपनी खोलने का निर्णय लिया और आज बेल के द्वारा खोली गई ऐतिहासिक कंपनी ए टी एन टी के नाम से प्रसिद्ध है और विश्व भर में अपने दूरसंचार के साधनों के लिए जानी जाती है। बीते कुछ सालों में बेल ने दूर दूरसंचार के क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण अनुसंधान भी किए थे। 28 जनवरी 1878 को व्यावसायिक स्तर पर पहला टेलीफोन एक्सचेंज अमेरिका के न्यू हेवन शहर में शुरू हुआ और प्रथम कॉल ग्राहम बेल व सहयोगी वाटसन के बीच में न्यूयॉर्क और सैन फ्रांसिस्को के बीच की गई थी।
भारत में कब से शुरू हुई टेलीफोन सेवा? भारत में सबसे पहले अठारह सौ इक्यासी में Oriental telephone company limited England ने कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास और अहमदाबाद में टेलीफोन एक्सचेंज स्थापित किए थे। 28 जनवरी अठारह में कुल तिरानबे ग्राहकों के साथ प्रथम औपचारिक टेलीफोन सेवा शुरू की गई। 1880 में दो टेलीफोन कंपनियाँ the Oriental telephone company limited और Anglo Indian telephone company limited ने भारत में टेलीफोन एक्सचेंज की स्थापना करने के लिए सरकार से संपर्क किया। इस अनुमति को इस आधार पर अस्वीकृत कर दिया गया कि टेलीफोन का स्थापना करना सरकार का एकाधिकार था और सरकार खुद यह काम शुरू करेगी। अठारह सौ इक्यासी में सरकार ने अपने पहले के फैसले के खिलाफ इंग्लैंड की ओरिएंटल टेलीफोन कंपनी लिमिटेड को कलकत्ता, मुंबई, चेन्नई और अहमदाबाद में टेलीफोन एक्सचेंज खोलने के लिए एक लाइसेंस दिया, जिससे अठारह सौ इक्यासी में देश में पहली औपचारिक टेलीफोन सेवा की स्थापना हुई। कोलकाता के एक्सचेंज का नाम केंद्रीय एक्सचेंज था, जो सात काउंसिल हाउस स्ट्रीट इमारत की तीसरी मंजिल पर खोला गया था। केंद्रीय टेलीफोन एक्सचेंज के तिरानबे ग्राहक थे। बॉम्बे में भी अठारह सौ बयासी में टेलीफोन एक्सचेंज का उद्घाटन किया गया था।